जैसे ही कोई साफ किसी इंसान को काटता है, वैसे ही कुछ इस तरीके से उस साफ का जहर इंसान के मास में ट्रांस्वर हो जाता है। देखो साब के जबडे में यहाँ यह venom glands हैं, इन venom glands में यहाँ पर ही यह जहर इस्टोड रहता है और इसके जस्ट पीछे यह compressor muscles होती हैं जब साब का मूँ बंद होता है तो उसके दात ऐसे folded होते हैं, जैसे ही साब डसने के लिए मूँ खोलता है, वैसे ही यह दात खड़े हो जाते हैं, इससे compressors दबती हैं, उससे venom gland पर pressure आता है और कुछ इस तरीके से जहर साब के दातों से होता हुआ इंसान के शरीर में चला जा साब डसने के बाद लोगों की सबसे बड़ी गलती जो डॉक्टर्स बताते हैं, वो यह कि जहर को रोकने के लिए इस तरीके से रसी भांदेना, लेकिन असलियत तो यह है कि रसी भांदेने से आप अपना और जादा नुकसान कर रहे हो, हम सब को इस बात से agree करना का आखिर है क्या है, लेकिन हर बार की तरह है, शुरू शे शुरू करते हैं, आगे भणने से पहले I would like to tell you about an amazing offer from Geeks4Geeks, increasing artificial intelligence की wave को देखते हुए, सबने बस उपर-उपर से सुन लिया है कि coding सीखो, coding ही future है, लेकिन ना के बराबर लोगों को ही पता है कि coding field में important skills सीखने का सह जो आपको मेरे coupon code POH199 पर मिलेगा और ये code सिर्फ 100 students के लिए ही applicable है, इसके अलावा एक और good news ये है कि Geeks4Geeks में अभी 390 challenge चल रहा है, इस challenge में अगर आप Geeks4Geeks के किसी भी course में admission लेने के बाद 90 days में 90% तक finish कर लेते हो, तो Geeks4Geeks आपको उस course की admission fees का 90% refund कर देगा, अच्छ जो आपको सिर्फ 90 days में एक new skills सीखने के लिए push करती है, अभी की अभी description में दी गई लिंक्स को यूज करके Geeks4Geeks पर register करो और right coding skills acquire करो, सबसे पहले तो ये समझो कि साप का जो जहर है, वो उसका थू, यानि कि उसका saliva ही है, साप का जहर यानि सलाइवा basically 3 चीजों से मिलके बना हुआ होता है, water जो कि 90% होता है, प्लस कुछ प्रोटीन होता है, प्लस थोड़ा सा actual toxin यानि जहर होता है, लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि अगर एक बूंद भी साप के जहर की खून में डाली जाए, तो blood इतना जादा गाड़ा हो जाता है कि कुछ इस तरीके से जम जाता है, इंडिया में कोब्रा सबसे जादा common है, इसलिए उनी का example ले लेते हैं, ये एक किंग कोब्रा है और ये जब इनसान को डसता है, तो ये आपके flesh में, यानि कि ये आपके मास में अपना जहर छोड़ देता है, अब लोग ये सोच के रसी भान देते हैं कि रसी तो खून रुख जाएगा और खून रुख जाएगा तो जहर भी रुख जाएगा, लेकिन असलियत तो ये है कि initial level पर सापका जहर आपकी blood vessels में, यानि आपके खून में travel करता ही नहीं है, वो आपके lymphatic system में travel करता है, इस concept को ये बहुती simple example से समझो, imagine करो ये जो city है, ये आ आपकी body को clean करना, चोकाने वाली बात ये है कि initially सापका जहर भी इन service lens में ही, यानि इस lymphatic system में ही travel करता है, आपके highway पे नहीं, यानि आपके blood vessels में नहीं, इसलिए साप काटने के बाद जैसे ही आपने रसी भांदी, वैसे ही आपने सिर्फ highway पर buried लगाया है, service lens अभी भी पर जाएंगे और हाथ नीला पर जाएगा, और सबसे last में compartment syndrome की नहुबत आ जाएगी, यानि muscles पर इतना pressure develop हो जाएगा कि वो वहाँ से फट जाएगे, 100 बात की एक बात ये है कि साप काटने के बाद आगर आपने रसी भांदी, तो जहर तो शरीड में वैसे ही फैला, उपर से हाथ काटना पड़ेगा वो अलग, साथ ही ये बात भी याद रखो कि ये initial stage थी, वरना ऐसे तो सर्विस लेंस लास्ट में जाके highway में ही मिल जाती है, हाँ, body में भी, साप काटने के बाद जान बचाने के लिए अगर सबसे घटिया हरकत कोई की जा सकती है, तो वो ये है, भाई जहर चूसना नहीं होता, ऐसा करने से एक नहीं, दौनों ही मरेंगे, खेर, modern medical science का मानना है कि साप के काटते ही साप से दूर होने के बाद, सबसे पहली कोश्यों साप की ये होनी चाहिए कि परिशान नहीं होना है, शांत रहना है, मैं समझ सकता हूँ कि उस समें शांत रहना असंभव है, इसलिए आपको बता रहा हूँ कि दुनिया में सिर्फ 30% साप ही जहरीले होते हैं, 70% तो normal साप ही है और जो 30% जहरीले हैं, उसमें से भी 50% chances हैं कि साप ने जहर inject किया ही नहीं, जस्ट आपको डराने के लिए उसने dry bite किया था, modern medical science ये भी कहती है कि जहा साप ने आपको काटा, उस limb को बिल्कुल भी move नहीं करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा moment करेंगे, पूरी body में venom उतनी ही ज़्यादा तेजी से फैल जाएगा, doctors का मानना है कि उस area से jewelry और tight clothing भी totally remove कर देनी चाहिए, strict guidelines ये भी है कि साप काटने के बाद किसी भी सपेरे या आंतरिक के पास बिल्कुल नहीं जाना है, साप के जहर से बचाने के लिए दो really important बाते ये हैं, कि या तो आपके पास, या जिस भी person को आपने help के लिए बुलाया है, उसके पास साप की photo या description होना बहुत जरूरी है, और सापने कितने बज़े आपको काटा, ये बात पता हो बहुत जरूरी है, इनफेक्ट guidelines तो ये भी कहती हैं कि साप के काटने के बाद जैसे ही आप घाव दोके उस पर bandage लगाते हो, तो उसके ऊपर ही साप के काटने का approach time भी लिख देना है, ऐसा इसलिए बोला जाता है कि hospital पहुंसते पहुंसते अगर patient बेहोश हो भी गया, तो भी डॉक्टर को तो सही detail bandage पर दिखी जाएगी, और साप की photo कीच के रखने वाली बात के पीछे logic ये है कि antivenoms basically दो प्रकार के होते हैं, monovalent और polyvalent, आगे भणने से पहले एक बात ये भी अच्छे से समझ लो कि सामने table पर रखे हुए ये जो antivenoms आपको दिख रहे हैं, सा polyvalent वाली डिपी के अंदर एक common antivenom होता है, जो काफी snake bites पर असर करता है और कुछ कुछ पर असर नहीं भी करता है, अब patient तो hospital पहुंसते पहुंसते भेवोस हो सकता है, लेकिन अगर आपके पास photo हुआ, तो आपको सही antivenom दिया जा सकता है, सोचो अगर आपने गलट description दे और किसी दूसरे साब का antivenom डॉक्टर ने patient के शरीर में डाल दिया, तो साब के जहर से कैसे बचना है वो तो आपको समझ आ गया, लेकिन इस वीडियो पर क्लिक करके ये समझो कि कुट्टे के काटने के बाद, दुनिया की deadliest virus rabies से कैसे बचना है?